हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं वर्कशीट नंबर 60। वर्कशीट नंबर 60 हिंदी का वर्कशीट है और आज हम हिंदी में लल्लद की रचना वाख का पुनरावृत्ति करेंगे। यह वर्कशीट है क्लास नाइन्थ का। वर्कशीट स्टार्ट करने से पहले बच्चों आप यहाँ अपना नाम लिखें और यहाँ आप अपने कक्षा अध्यापक का नाम अवश्य लिखें। ये वर्कशीट 25 November 2020 का है। बच्चों, वाक शैली का अर्थ होता है वाणी। यह चार पंक्तियों में लिखा जाता है। यह कश्मीरी शैली का एक उदाहरण है और इसे गाया भी जा सकता है। तो आज हम वाक का पुनरावृत्ति करेंगे। इससे पहले भी हमने लल्लद की रचना वाक को अच्छे से समझा है। यहाँ देखिए आज के वर्कशीट में क्या दिया गया है। पिछले कार्यपत्रकों में हमने जाना कि कश्मीरी भाषा की लोकप्रिय संत कवयित्री लल्लद की काव्य शैली को वाख कहा जाता है। इन्होंने अपने वाखों के माध्यम से उस समय समाज में व्याप्त धार्मिक आडंबरों का खुलकर विरोध किया था। धार्मिक आडंबर कहने का अर्थ है बच्चों, अंधविश्वास जो समाज में फैली हुई थी, उनका खुलकर के लल्लद ने विरोध किया। यहाँ देखिए बच्चों, लल्लद की काव्य शैली की कुछ पंक्तियाँ यहाँ पे दी हुई है, इसे हम पढ़ेंगे और इसका भावार्थ समझेंगे। आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुसुम्न सेतु पर खरी थी बीत गई दिन आह। जेब टटोली कौरी न पाई, माझी को दूं क्या उतराई। अब यहाँ देखिए कवयित्री लल्लद यहाँ क्या कर रही हैं, पश्चाताप को उजागर कर रही हैं। अपने द्वारा परमात्मा से मिलान के लिए सामान्य भक्ति मार्ग को न अपनाकर उन्होंने किस मार्ग को अपनाया था? उन्होंने हठ योग के मार्ग को अपनाया था। हठ योग कहने का अर्थ है बच्चों, चित्त वृत्तियों के प्रवाह को संसार की ओर जाने से रोकना, यानी स्वयं को क्या करना, अंतर्मुखी करना। तो इन्होंने किसका सहारा लिया था भक्ति मार्ग के लिए? हठ योग का सहारा लिया था। अर्थात उन्होंने भक्ति रूपी सीढ़ी को न चढ़कर कुंडलिनी योग को जागृत कर परमात्मा और अपने बीच क्या कर रही हैं, एक सेतु बना रही हैं। सेतु शब्द का अर्थ होता है पुल, एक पुल बनाना।
परंतु वह अपने इस प्रयास में क्या हुई? असफल। और साथ ही क्या हुआ? दिन बीतता चला गया, यानी उनकी आयु जो है वह घटती चली गई। अब यहाँ देखिए जेब टटोलना, यानी कि जब उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ तब उन्होंने क्या पाया? तब उन्होंने पाया कि उनके पास कुछ भी नहीं बचा है, कौड़ी ना पाई, यानी उनके पास कुछ भी नहीं बचा। अब कवित्री कहती हैं कि उनकी मृत्यु क्या थी? करीब थी। जब उन्हें अपने ज़िंदगी का लेखा जोखा किया तो उन्होंने क्या पाया? बहुत ही दरिद्रता और अपनी असफलताएं। और वह कहती हैं कि जब वह परमात्मा के पास जाएंगी तो वह उतराई में क्या देंगी? यहाँ पे मांझी शब्द का अर्थ है ईश्वर, परमात्मा। तो हमारी लेखिका कहती हैं कि जब वह परमात्मा के पास जाएंगी, जब उनका मिलन परमात्मा से होगा, तब वह उन्हें क्या देंगी? क्योंकि उन्होंने तो ऐसा कोई पुण्य कर्म किया ही नहीं जो वो परमात्मा को अर्पित करेंगी। तो चलिए अब हम इसकी व्याख्या को समझते हैं। नीचे भावार्थ दिया हुआ है, उस भावार्थ को देखेंगे। अपनी इन पंक्तियों में कवयित्री ने मनुष्य द्वारा ईश्वर की प्राप्ति के लिए किए जाने वाले प्रयासों का कड़ा प्रहार किया। कवयित्री इन पंक्तियों के माध्यम से कहना चाहती हैं कि मुझे पश्चाताप हो रहा है, मैं जीवन भर असत्य मार्ग पर चलते हुए ईश्वर को खोजती रही, अर्थात मैं भक्ति मार्ग को त्याग कर हठ योग का सहारा लेकर अपने और ईश्वर के बीच सेतु का निर्माण करना चाहती थी, परंतु मैं निरंतर अपने इस प्रयास में असफल होती रही और धीरे-धीरे मेरी उम्र घटती रही। जैसे जैसे वक्त बीतता गया, लेखिका क्या होती गई? वृद्धावस्था को प्राप्त होती गई। मैंने अपने जीवन का हिसाब किताब किया तो पाया कि मैंने कोई ऐसा अच्छा काम नहीं किया है जिससे मैं मृत्यु के बाद ईश्वर को दिखा सकूं। मैंने तो पूरा जीवन हठ योग में व्यतीत कर दिया। यदि मेरे जीवन का मांझी रूपी ईश्वर, मांझी शब्द का अर्थ मैंने आपको बताया था ईश्वर या परमात्मा, ईश्वर मुझसे उतराई के रूप में मेरे पुण्य कर्म मांगेंगे तो मैं उसे क्या दूंगी?
इस बात का कवयित्री को बेहद अफसोस है, क्योंकि जो समय एक बार बीत जाता है वह दोबारा लौटकर नहीं आता है। तो देखा बच्चों, कवयित्री लल्लद ने अपनी चार पंक्ति की वाख में बहुत बड़ी बात हमसे कही है। अब चलिए इस वर्कशीट में दिए गए प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, जेब टटोली कौड़ी न पाई, प्रस्तुत पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पे जो हमारी लेखिका हैं, जो हमारी कवयित्री हैं लल्लद जी, वह इन पंक्तियों के माध्यम से क्या कहना चाहती हैं? जेब टटोलना यानी उन्होंने अपने जीवन में जो भी कुछ किया उसका क्या कर रही हैं, हिसाब किताब कर रही हैं। लेकिन जब वह हिसाब किताब करने बैठी तो उन्होंने क्या पाया कि उनके पास कुछ भी नहीं है, कौड़ी भी नहीं पाई। तो चलिए इसका उत्तर देख लेते हैं। बच्चों, पहले प्रश्न का उत्तर आप इस प्रकार लिखेंगे। प्रस्तुत पंक्ति वाक से ली गई है। कवयित्री इन पंक्तियों के माध्यम से यह कहना चाहती हैं कि जब मैंने अपने जीवन का हिसाब किताब किया तो पाया कि मैंने ऐसा कोई अच्छा काम नहीं किया है जो मृत्यु के बाद ईश्वर को दिखा सकूं। तो ये हो गया आपके प्रश्न संख्या एक का उत्तर, आप यहाँ से इसे नोट कर सकते हैं। दूसरा प्रश्न हमारा है, कवयित्री ने मांझी शब्द किसके लिए प्रयोग किया? तो इसका उत्तर हो जाएगा, कवयित्री ने मांझी शब्द ईश्वर के लिए प्रयोग किया है। तीसरा प्रश्न हमारा है, कवयित्री इन पंक्तियों के माध्यम से क्या कहना चाहती हैं? तो बच्चों इसका उत्तर हो जाएगा, कवयित्री का मानना है कि जो मोह माया के बंधन को छोड़े बिना ईश्वर तक पहुंचना असंभव है। चौथा प्रश्न हमारा है, प्रस्तुत वाक में कवयित्री ने किस रूप में अभिव्यक्ति की है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, प्रस्तुत वाक में कवयित्री ने ईश्वर प्राप्ति के लिए आत्मावलोकन की अभिव्यक्ति की है। तो बच्चों ये वर्कशीट यहीं समाप्त होता है। मुझे आशा है लल्लद की ये वाक आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आपको कहीं भी किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप हमें कमेंट में अवश्य सूचित करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें ताकि उन्हें भी हमारे वीडियो से वर्कशीट नंबर 60 को सॉल्व करने में हेल्प मिल सके। आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वर्कशीट में। आप सबका धन्यवाद।